जय श्री कृष्णा। Katha Kahani Geet चैनल में आपका स्वागत है। shnimharaj ki katha। आज्ञा ली गुरुदेव से, फिर शीश नवाए, कथा कहूँ शनिदेव की, भाषा सरस बनाए। सर्वप्रथम श्री सरस्वती को ध्यान करके, गणपति जी को नमस्कार करके तथा अपने गुरुदेव के चरणों में शीश नवाकर मैं श्री शनिदेव जी की कथा प्रारंभ करती हूँ। यह शनिदेव जो मनवांछित कार्यों को सफल बनाने वाले हैं तथा जिन्हें सकल नर नारी और तैंतीस कोटि देवता योगेश्वर मुनीश्वर ध्याते हैं, वही देव मेरी त्रुटियों को क्षमा करे और मुझे अपनी शरण में ले। मेरे मन में आपके प्रति अगाध प्रेम है, यह बात सर्वविदित है। जो लोग शनिदेव को ध्याते हैं उनके सब मनोरथ सफल हो जाते हैं तथा जो शनिदेव को भूल जाता है वह इस संसार में महान दुख पाता हुआ नरकगामी होता है। अगले जन्म में पशु की योनि में जाता है। जो कथा मैं तन मन से कहने जा रही हूँ उसे आप भी सच्चे मन से ग्रहण करें। एक बार संसार में चारों तरफ पूजे जाने वाले नवग्रह एक स्थान पर एकत्र हुए। परस्पर विविध प्रकार से वार्तालाप करने लगे। जब बात घूमती हुई उस स्थान पर आ पहुँची कि हम नौ ग्रहों में सबसे बड़ा और सर्वाधिक पूजनीय देव कौन है, तो प्रत्येक ग्रह देवता अपने आप को बड़ा कहने लगा। इस बात पर जब बहुत देर तक वाद विवाद होता रहा तो कोई निर्णय नहीं हो सका। तो यह तय हुआ कि चलकर इंद्र से इसका निर्णय कराना चाहिए। सो वे सभी नौ ग्रह देवता इंद्रदेव के समक्ष उपस्थित हुए। उन सबकी बातें सुनकर इंद्रदेव भी सोच में पड़ गए, किसे छोटा कहूँ और किसे बड़ा, किसकी श्रद्धा के पात्र बने और किसके कोप का भाजक। अंत में सोच समझकर निर्णय न करते हुए वह बोले कि अल्प बुद्धि इस बात का निर्णय करने में मैं असमर्थ हूँ। मुझे तो आप सभी बड़े नजर आते हैं और मैं सभी का आदर सम्मान पूर्वक समभाव से करता हूँ। इस पर नवग्रह संतुष्ट नहीं हुए और हठ करने लगे कि इसका निर्णय आपको अवश्य करना चाहिए। तब देवराज बोले, आप लोग मृत्युलोक में जाइए, वहाँ एक अत्यंत न्यायप्रिय राजा विक्रमादित्य राज करता है। आप उसके पास जाइए, वह अवश्य आपका कोई न कोई उचित निर्णय कर देगा। इंद्र से निराश होकर वे सभी नवग्रह मृत्युलोक में जाने को तत्पर हो गए। देवराज इंद्र ने जब उन्हें वहाँ जाते देखा तो प्रसन्न होकर चैन की सांस ली। इस धर्म संकट से निकलना उसके लिए सचमुच ही कितना दुष्कर था, पर अपनी चतुराई से अपने ऊपर आए संकट को राजा विक्रमादित्य पर टाल दिया। उज्जैन नगरी की उन दिनों सारे ही भारत में धाक थी। एक तो वहाँ राजा विक्रमादित्य के दरबार में बड़े बड़े ज्ञानवान लोगों का सम्मेलन होता रहता था। दूसरे उस न्यायप्रिय राजा के न्याय से उज्जैन नगरी में सारे भारत में डंका बजता था। स्वर्ग में जब नवग्रहों का निर्णय न हो पाया तो वह अपने अपने विमानों में आरूढ़ हो मृत्युलोक में आ पहुँचे।
ठीक उस समय जब राजा विक्रमादित्य का दरबार ठसाठस भरा हुआ था, तब नवग्रह वहाँ जा पहुँचे। नवग्रहों को इकट्ठे देखकर विक्रमादित्य अपने सिंहासन से उठ खड़े हुए और सभी देवों को सम्मानपूर्वक आसन ग्रहण करने का अनुरोध करने लगे। परंतु उनमें से किसी ने भी आसन ग्रहण नहीं किया। विक्रमादित्य ने जब प्रश्नवाचक दृष्टि से उनकी ओर देखा तो बृहस्पति देव आगे बढ़कर जोरदार आवाज में कहा, हे राजन, हम यहाँ पर सब त, सब जब तक आसन ग्रहण नहीं करेंगे जब तक कि आप हमारा यह निर्णय नहीं करेंगे कि हम लोगों में से बड़ा कौन है। राजा अपने ऊपर आए इस धर्म संकट को देखकर पल भर के लिए घबरा गया, परंतु शीघ्र ही उसने स्वयं को संभाल लिया। उसने अपने मन में एक युक्ति सोच ली। दरबार में छोटे छोटे आसनों की एक पंक्ति प्रवेश द्वार तक लगा दी। राजा ने उन लोगों से कहा कि आप यहाँ पर आसन ग्रहण कीजिए और मैं सोच समझकर अभी आपका निर्णय करता हूँ। यह कहकर राजा अपने सिंहासन पर बैठ गया। सिंहासन के निकट ही जो आसन पड़ा था उस पर भागकर बृहस्पति जा बैठे। उनके अगले आसन पर सूर्यदेव जा बैठे। सूर्य के निकट ही चंद्रमा और फिर इसी क्रम से बुध, मंगल, राहु, केतु इत्यादि ने भी अपना अपना आसन ग्रहण कर लिया। पंक्ति में आठवें थे शुक्र, किंतु उन्हें भी संतोष था कि इसके बाद शनिचर बैठेंगे। किंतु आसन प्रवेश द्वार के समीप होने के कारण और सबसे अंत में होने के कारण शनिदेव उस पर नहीं बैठे। राजा विक्रमादित्य ने सोचा था कि जो ग्रह उस अंतिम आसन पर बैठेगा वह उसी को विनय और दयाशील के आधार पर बड़ा कह देंगे। पर वहाँ तो बात ही दूसरी हो गई। शनिदेव अति क्रोधी और विकट स्वभाव के देवता थे। वह जब वह नहीं बैठे तो आठों ग्रह खिलखिलाकर हंस पड़े। अपना इस प्रकार से अपमान होते देखकर शनिदेव की आँखें क्रोध से लाल हो गई और भ्रुकुटी तन गई। क्रोध से कांपते हुए बोले, राजन, मुझसे वैर लेकर तुमने अच्छा नहीं किया। क्या समझकर तुमने मुझ पर इस प्रकार अपमानित करना चाहा और क्यों मुझे तले बिठाना चाहा है? चंद्रमा का प्रभाव सवा दो दिन रहता है और सूर्य, शुक्र और बुध का प्रभाव केवल आधे मास, सोम और मंगल का दो मास और गुरु तेरह मास, राहु और केतु अठारह मास रहते हैं, जबकि मैं साढ़े सात वर्ष तक रहता हूँ। इसलिए हे राजन, अब तू सावधान हो जा। तूने जो अपमान किया है इसका दंड तुझे अवश्य मिलेगा। राजा के कुछ दिनों तो आराम से बीत, लेकिन शीघ्र ही शनिदेव की कोप दृष्टि फिरी और राजा की साढ़े साती आ गई। उन्हीं दिनों एक व्यापारी कुछ घोड़े बेचने के लिए उज्जैन नगरी में आया। सुंदर सुंदर घोड़े देखकर राजा का जी ललचा गया। राजा ने उसे खरीदने का आदेश दिया। घोड़ों में एक घोड़ा भंवर नाम का था। राजा उस पर चढ़कर देखने लगे। कुछ देर तक तो घोड़ा राजा को लिए वहीं घूमता रहा, लेकिन फिर सहसा भाग हो खड़ा हुआ। राजा को बड़ा अचंभा हुआ। घोड़ा एक भयानक जंगल में राजा को पटक कर अंतर्ज्ञान हो गया।
राजा अकेला उस वीरान जंगल में भटकने लगा। साय को समय जब उसे प्यास बहुत सताने लगी तो वह जोर जोर से चीखने लगा। उधर एक पगडंडी से एक ग्वाला अपने गांव को जा रहा था। वह राजा की आवाज सुनकर रुक गया। राजा उसके पास गया। ग्वाले ने उसकी व्यथा जानकर उसे निकट की नदी में ले जाकर पानी पिलाया। पानी पीने के बाद राजा स्वस्थ हो गया और प्रसन्न होकर उसने ग्वाले को अपने हाथ की अंगूठी उतार कर दे दी और उससे कहा कि मैं उज्जैन का रहने वाला हूँ, यहाँ रास्ता भटक गया हूँ, तुम मुझे रास्ता दिखाओ। तब ग्वाला उसे अपने साथ गांव ले गया। वहाँ एक मिष्ठान की दुकान पर राजा ने मिठाई खाकर पी कर भूख मिटाई और दुकानदार को भी एक अंगूठी उतार कर दे दी। दुकानदार के पूछने पर उसने उससे भी यही कहा कि वह उज्जैन नगरी का रहने वाला है और उसका नाम बीका है। फिर वह दुकान के बंद होने पर वहीं बैठा दुकानदार से बातें करता रहा। उस दिन दुकानदार की बिक्री बहुत हो गई। उसने सोचा, यह भाग्यवान पुरुष है जो इसके आने से आज मेरी बिक्री हुई है। इसलिए रात होने पर वह उससे बोला कि वह उसके साथ उसके घर चले और उसके साथ ही भोजन करे। राजा मान गया। जब वह दोनों घर पहुंचे तो दुकानदार की पत्नी को उनका बड़ा स्वागत सत्कार किया और अतिथि के लिए विशेष रूप से भोजन तैयार किया। भोजन करते समय एक अद्भुत घटना घटी। जहां राजा भोजन कर रहा था वहीं सामने की दीवार पर सोने का एक हार खूंटी पर टंगा हुआ था। सहसा ही वह हार वहां से अदृश्य हो गया। दुकानदार के यहाँ एक बांदी थी। उसने जाकर घर की मालकिन से कहा, वहां खूंटी पर हार नहीं है। जब बात दुकानदार तक पहुंची तो उसने राजा से पूछा। राजा बोला, मुझसे तो नहीं मालूम। तुम्हारे और मेरे अतिरिक्त तो यहाँ कोई था ही नहीं। सच सच बताओ, हार कहाँ है? मुझे नहीं मालूम। राजा फिर बोला, मेरे पास कोई हार नहीं है। जब कोई निर्णय नहीं हो सका तो दुकानदार राजा को उस नगर के राजा के पास ले गया। उस नगर के राजा ने जब विक्रमादित्य की भोली भाली सूरत देखी तो बोला, यह व्यक्ति कभी भी चोरी नहीं कर सकता। यह कहकर उसने विक्रमादित्य को छोड़ दिया। विक्रमादित्य जब उस नगर में यूं ही इधर उधर घूम रहा था तब उस नगर में एक तेली ने उससे कहा कि वह उसके यहाँ काम कर ले तो वह रहने को स्थान और खाने की सामग्री दे देगा। राजा मान गया और तेली उसे अपने घर ले गया, जहां राजा सारा दिन घाणी पर बैठा उसके बैलों को हाँकता रहता और तेली बाजार में तेल बेच आता। जब वर्षा ऋतु आई तो मूसलाधार वर्षा होने लगी। तब घाणी पर बैठे हुए विक्रमादित्य ने मौज में आकर ऊंचे ऊंचे स्वर में राग अलापना आरंभ कर दिया। निकट ही उस नगर के राजा का महल था। वहां खिड़की में बैठी राजकुमारी ने जब राजा का मधुर स्वर में गीत सुना तो वह अपना दिल हार बैठी। उसने अपनी बांदी को पता करने के लिए भेजा। बांदी वहां राजा को गाते हुए देखकर लौटी और राजकुमार से बोली कि वहां तो कोई अति सुकुमार नवयुवक बैठा मस्ती से आंखें बंद किए गा रहा है।
राजकुमार ने सुना तो उसके अन्न जल का त्याग कर दिया। रात तक जब उसने कुछ नहीं खाया तो रानी ने आकर उसे समझाया, पर वह बोली कि वह उस गाने वाले से ही शादी करेगी। रानी ने जाकर राजा से कहा कि राजकुमारी एक तेली पर मोहित हो गई है और उससे ब्याह रचाना चाहती है। राजा ने सुना तो बहुत क्रुद्ध हुआ। उसने तेली को घर से विक्रमादित्य को बुलाया और उसके दोनों हाथ काटकर जंगल में फिंकवा दिए। यह बात जब राजकुमारी को पता चली तो वह और भी अपनी बात पर दृढ़ हो गई। बोली, मैंने तो अब उसी को वर लिया है, वह चाहे कैसा भी हो उसी से विवाह करूँगी। बेटी की हठ देख कर लाचार हो राजा ने दोबारा विक्रमादित्य को नगर में बुलवाया और उससे राजकुमारी को मामूली ढंग से पारिग्रहण कराया और एक साधारण मकान में दोनों को बसा दिया। दोनों वहीं रहने लगे। एक दिन जब विक्रमादित्य सोया था तो स्वप्न में उसे शनिदेव नजर आए। विक्रमादित्य ने उसके सामने नमस्कार किया और क्षमा याचना की। शनिदेव ने उसे आशीर्वाद दिया और बोले, अब तुम्हारी साढ़े साती साढ़े सात वर्ष खत्म हो गई हैं। राजा बोला, मुझसे तो गलती हुई है, उसके लिए मुझे क्षमा कर दीजिए। शनिदेव ने मुस्कुराकर उसे आशीर्वाद दिया और राजा के दोनों बाजू दोबारा निकल आए। राजा ने अपनी पत्नी राजकुमारी को रात को जगाया नहीं। वह रात को उसके गले में अपनी बाहें डालकर सो गया। सुबह राजकुमारी की आँखें खुली तो उसने गर्दन में बाहें पड़ी देखी तो वह चौंक कर उठी और बैठी, लेकिन शीघ्र ही विक्रमादित्य ने जाकर उसको सब बातों को अवगत करा दिया। जब वहाँ से राजा को यह बात मालूम हुई कि वह भागा भागा आया और उस अपंग को फिर से स्वस्थ देखकर चकित रह गया। उसने भी विक्रमादित्य से यही कहा कि यह सब शनिदेव की कृपा का फल है और विक्रमादित्य ने अपना वास्तविक परिचय भी उस राजा को दिया और सारा किस्सा विस्तार से सुनाया। सुनते ही राजा विक्रमादित्य के चरणों में गिर गया और क्षमा याचना करने लगा। बस यह खबर शीघ्र ही सारे नगर में फैल गई। दुकानदार को जब यह खबर मिली तो वह भागा भागा आया और विक्रमादित्य के पांवों में लौटने लगा। विक्रमादित्य ने उसे उठाकर आसन पर बिठाया और कहा कि तुम घर जाकर उसी खूंटी पर देखो, हार टंगा होगा और सच में दुकानदार ने देखा, हार टंगा पाया। फिर विक्रमादित्य ने वहाँ से राजा को विदा मांगी। जब वहाँ से राजा ने हाथी, घोड़े इत्यादि नौकर नौकरानियों को साथ लाव लश्कर समेत विक्रमादित्य को विदा किया। राजा विक्रमादित्य जब राजकुमारी को लेकर अपनी नगरी उज्जैन में लश्कर समेत पहुँचा तो सारी नगरी का उत्साह छा गया। अपने राजमहल में प्रवेश करने से पूर्व विक्रमादित्य ने नवग्रहों की पूजा की और शनिदेव को सर्वोच्च स्थान दिया। साथ ही उसने नगर भर में ढिंढोरा पिटवा दिया कि शनिदेव मनोवांछित फल को देने वाले हैं, नवग्रहों का सर्वोच्च स्थान रखते हैं। इस प्रकार शनिदेव को मान मनाकर विक्रमादित्य ने अपने राज्य, यश और कीर्ति को प्राप्त कर लिया। जय शनिदेव की।